इस वीडियो के अंदर हम लोग WordPress को यूज़ करके एक Gym के लिए या फिर एक Fitness इंस्टीट्यूट के लिए जो कि आपका ट्रेनिंग सेंटर होता है उसके लिए हम लोग यहाँ पे एक Website क्रिएट करेंगे। बहुत ईजी है इसको क्रिएट करना। अगर आपने पहले कभी कोडिंग नहीं किया, कोई Website क्रिएट नहीं किया आज से पहले, तो भी आप मेरे स्टेप को फॉलो करके बहुत ईजिली इस वेबसाइट्स को क्रिएट कर लोगे। यहाँ पे आप देख सकते हो आपका एक लोगो है और ये आपका नेविगेशन बार है, home, about me, training rates, gallery, clients, feedback और आपका यहाँ पे कॉन्टैक्ट का एक ऑप्शन है। यहाँ पे आपके कंपनी का नाम या फिर एक टैगलाइन आप दे सकते हो और अबाउट मी का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करने पे आपका अबाउट का जो सेक्शन है वो ओपन हो जाएगा। पीछे बैकग्राउंड पे आपके पास एक इमेज रहेगी। इस पूरे के पूरे Website में आप किसी भी कंटेंट को, स्पेलिंग को, सेंटेंसेस को अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो, सारे इमेजेस को चेंज कर सकते हो और इसको अपने अकॉर्डिंग किसी और टॉपिक में भी आप कन्वर्ट कर सकते हो। नीचे अगर मैं स्क्रॉल करूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे अबाउट मी का सेक्शन है और कुछ अवार्ड्स यहाँ पे मेंशन्ड है। ट्रेनर की फ़ोटो लगी होगी और हर एक पोर्शन के ऊपर यहाँ पे एनिमेशन आपको देखने को मिलेगा। पर्सनल ट्रेनिंग और यहाँ पे कुछ डिटेल्स मेंशन्ड है और यहाँ पे आप बाकी डिटेल्स को देख सकते हो। कौन से आवर्स में क्या कराया जाएगा वो आप चेक कर सकते हो। ट्रेनिंग के चार्जेस या फिर रेट्स यहाँ पे मेंशन्ड है, आप देख सकते हो उसको प्रॉपरली। आप इसको रीड आउट कर सकते हो और आप इसके अकॉर्डिंग अपने प्लान्स बना सकते हो यहाँ पे। और माउस ओवर करने पर इसका कलर जो है आप देख रहे हो हल्का सा फेडेड डार्क हो रहा है। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करने पे आपका कॉन्टैक्टस पेज आप ओपन करा सकते हो। ट्रेनिंग गैलरी है यहाँ पे और ये आपका एक स्लाइडर है, आप इसको स्लाइड कर सकते हो। खैर ये थोड़ी देर पे अपने आप भी स्लाइड होता रहेगा। नीचे अगर स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आपके क्लाइंट्स हैं, उनके डिटेल्स आप देख सकते हो और आपका एक फीडबैक रहेगा। इसको आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करोगे और एडिट करोगे। ये आपका एक फीडबैक का सेक्शन है, आप देख सकते हो इसको। और इसके नीचे आपका एक फुटर है, पावर्ड बाय Cyber Fitness मैंने इसका नाम दिया है, ठीक है। ऊपर स्क्रॉल करते हैं और अगर मैं होम पे रहूं तो यहीं पे रहूंगा। अबाउट मी पे आप देख सकते हो, ट्रेनिंग पे ये सेक्शन है, रेट पे ये सेक्शन है, गैलरी पे ये है, क्लाइंट पे ये है, फीडबैक पे ये सेक्शन और कॉन्टैक्ट पे आपका लास्ट का पोर्शन है, ठीक है। आप ऊपर भी जा सकते हो इस पर। बेसिकली ये आपका वन पेज Website है और नेविगेशन मैंने यहाँ पे स्टिकी रखा हुआ है जिससे ये एक ही जगह पे फिक्स्ड रहेगा। तो आज के वीडियो के अंदर हम लोग यही क्रिएट करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मैं आपको बता दूं, मैंने न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है अपने चैनल के ऊपर। यूट्यूब की तरह Website हम लोग क्रिएट कर रहे हैं, उसकी पहली वीडियो ऑलरेडी अपलोड की जा चुकी है चैनल पे। आप चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के उसको देख सकते हो। यहाँ पे आप देख पा रहे हो उसका प्लेलिस्ट मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। ऑलराइट, सो मैं इस Website को डायरेक्टली लाइव बनाने वाला हूँ, ऑनलाइन बनाने वाला हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हो डोमेन एंड hosting के ऊपर। अगर आपके पास करंटली डोमेन hosting नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप स्टिल इस वीडियो को फॉलो करके इसको क्रिएट कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप चेक करें, आपको दो वीडियो का लिंक मिलेगा। पहली वीडियो को फॉलो करते हुए आप WordPress को अपने ही कंप्यूटर पर इंस्टॉल करके काम कर सकते हो। और अगर आप दूसरी वीडियो को फॉलो करोगे और इन फ्यूचर आपका मन करता है कि जो Website आपने अपने कंप्यूटर पर बनाई है उसको ऑनलाइन लेकर के आना है, server के ऊपर माइग्रेट करना है, तो वो मैंने सेकंड वीडियो में सिखा रखा है कि कैसे आप बैकअप लोगे और अपनी Website को ऑनलाइन लेकर के आओगे। तो मेक श्योर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करें। किसी भी Website को बनाने के लिए और उसे ऑनलाइन लेकर के आने के लिए हमें कम से कम दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक होता है आपका domain name, दूसरा होता है आपका hosting. डोमेन होता है आपका नाम, आइडेंटिटी, उसका पहचान, जैसे Google dot com, Facebook dot com, हमारे केस में domainracer डॉट कॉम, जिसके ज़रिए लोग आपकी Website के ऊपर आएंगे। DomainRacer आपको डोमेन एंड hosting दोनों ही सर्विसेज प्रोवाइड कर देते हैं। अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे यहाँ से आप अपने लिए domain name सेलेक्ट कर सकते हो। हमारे केस में हमें डोमेन एंड hosting दोनों की ज़रूरत है, तो हम यहाँ पर वेब hosting पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी मिलेगी, साथ में एसएसडी का डिस्क स्पेस मिलेगा, प्योर एसएसडी है ये। इन दोनों का कॉम्बिनेशन आपकी Website को 20 टाइम्स फास्टर बनाता है। और आपको यहाँ पे फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट, यानी कि ये आपका सिक्योर एचटीटीपीएस कनेक्शन मिल जाता है आपको। प्राइसिंग की अगर हम बात करें तो बेसिक आपका स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से, जो कि एडवांस तक जाता है two forty nine rupees per month तक। बात करते हैं यहाँ पे पर्सनल की। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, एक domain name यानी कि एक Website को ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो। स्टोरेज अनलिमिटेड है, ईमेल अनलिमिटेड है, बैंडविड्थ अनलिमिटेड, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी आपको मिलेगी। प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, जिसकी मार्केट कॉस्ट अगर आप खरीदने जाओगे किसी और hosting पे फोर्टी नाइन डॉलर पर मंथ का आपका खर्चा आएगा, almost thirty six thirty seven hundred rupees per month. यहाँ पे DomainRacer के केस में आपको इसके लिए पैसे नहीं खर्चने, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन Website को ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो, बाकी सारी चीज़ें अनलिमिटेड है इसी की तरह। और एडवांस प्लान के अंदर आप एक डोमेन फ्री मिल जाएगा आपको, अनलिमिटेड Website को होस्ट कर सकते हो, जितने मर्जी Website बनाओ और क्लाइंट से अच्छा खासा प्रॉफिट आप यहाँ पे कमा सकते हो। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे अनलिमिटेड है और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। एडवांस वाले में जो लोग IT industry में हैं, फ्रीलांसर हैं या वेब डिज़ाइनिंग डेवलपमेंट का काम करते हैं, उनको बहुत सारी वेबसाइट्स को ऑनलाइन लाना होता है, उनके लिए ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है। बात करें अगर बेसिक की तो यहाँ पे आपको मिल जाता है एक Website आप होस्ट कर सकते हो, एक जीबी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हैं आप, पाँच जीबी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। प्रीमियम एसईओ टूल आपको यहाँ फ्री नहीं मिलता, लेकिन अगर आप अलग से चाहें तो उसको ऑप्ट कर सकते हैं, बट मैं रिकमेंड नहीं करता, फिर वो काफ़ी महंगा हो जाएगा। स्कूल कॉलेज के प्रोजेक्ट के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है क्योंकि कुछ लिमिटेशंस भी है। रियल लाइफ प्रोजेक्ट के लिए मैं रिकमेंड करूँगा आप एसईओ टूल वाले के साथ जाएँ, मिनिमम पर्सनल के साथ जाए, आपके लिए एक बहुत बढ़िया एडवांटेज ये रहने वाला है। फिर भी आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से, आपके बजट के हिसाब से जो भी आपको सूटेबल लगता है आप उसको सेलेक्ट करें। मैं यहाँ पे करंटली सिल्वर वाले की तरफ जा रहा हूँ। यहाँ से आपको अपने लिए domain name सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैंने टाइप किया cyber warriors fitness dot in, check पे क्लिक करें। ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि एक बार में मिल जाएगा आपको। ये नेम यूनिक होता है तो पूरे वर्ल्ड में किसी और का मैच ना हो, तो आपको कुछ स्पेलिंग्स और कैरेक्टर्स को चेंज करना पड़ सकता है। एक बार ये अवेलेबल हो जाए तो नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू करें। यहाँ से अपने डिटेल्स को रीड आउट करें एंड कंटिन्यू पे क्लिक करें। अगेन कंटिन्यू करें। कौन सा hosting आपने सेलेक्ट किया है, domain name क्या है, कुछ गलत दिखता है तो डिलीट करें या फिर आप उसको एडिट कर सकते हो, ठीक है।
ये डिटेल्स आप चेक करने के बाद दोबारा चेकआउट पे क्लिक करें और जिस तरीके से आप ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस करते हो, शॉपिंग करते हो, उसी तरीके से आपको यहाँ भी साइन अप कर लेना है। अपना नाम, डिटेल वगैरह पास करके एक ईमेल एड्रेस और पासवर्ड देना है और अपने ऑर्डर को आपको कंप्लीट कर लेना है। ये प्रोसेस पूरा होने के बाद आप आ जाओगे यहाँ से लॉगिन के ऊपर और अपना ऑर्डर प्लेस करने के टाइम पे जो ईमेल और पासवर्ड आपने दिया था वो प्रोवाइड करके लॉगिन करें। यहाँ से आपको क्लिक करना है सर्विसेज पे और जो भी domain name आपके पास होगा वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। जिस भी डोमेन पे आपको काम करना है सिंपली उसके एक्टिव बटन पे क्लिक करें और नीचे राइट हैंड साइड पे एक ऑप्शन मिलता है आपको log in to cPanel, simply आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। एक अच्छी बात यह है domainracer के होस्टिंग्स एंड सर्वर्स में कि यहाँ पे आपको हंड्रेड प्लस ऑप्शन मिलते हैं हर चीज़ के लिए, तो आप बहुत सारी चीज़ों को बहुत डिटेल में सीख सकते हो और एक काफ़ी अच्छा नॉलेज गेन कर सकते हो। जैसे कि आपको जेट बैकअप के बहुत सारे ऑप्शंस हैं, फाइल्स के लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं, एसईओ के लिए बहुत सारे टूल्स हैं। हमें करंटली इस tutorial के अंदर WordPress सीखना है तो नीचे स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे WordPress पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करके आपको सिंपली यहाँ पे इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करना है। मेक श्योर यहाँ पे H T T P S selected हो, थोड़ी देर में ये अपने आप आ जाता है, वरना आप खुद से करें इसको। आपका करेक्ट domain name हो और डायरेक्टरी आपको खाली छोड़ना है, यहाँ पे कुछ भी नहीं रहेगा। WordPress के एडमिन डैशबोर्ड को लॉगिन करने के लिए जो यूज़र नेम आप देना चाहते हो यहाँ प्रोवाइड करो और एक पासवर्ड यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना है। इसके बाद मेक श्योर इस ईमेल एड्रेस को आपको चेंज करके अपना करेक्ट ईमेल एड्रेस रखना है, क्योंकि आपको कॉन्टैक्ट अस फॉर्म का डेटा यही मिलने वाला है। नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ से आपको इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर देना है। अब क्योंकि एस एस डी की स्टोरेज है तो ये कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपका इंस्टॉल हो जाएगा, बट स्टिल आपके इंटरनेट कनेक्शन के ऊपर भी ये डिपेंड करता है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो ये इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद आपको क्या करना है, जो भी domain name आपने सेलेक्ट किया है सिंपली आपको उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये आपका एक लुक है, ये हर साल चेंज होता रहता है, तो इसको इग्नोर करें और अपने डोमेन को आपको कॉपी कर लेना है। और डोमेन के बाद आपको लगाना है स्लैश, इसके बाद आपको लिखना है W P minus admin, enter press करें तो यहाँ से आप WordPress के लॉगिन डैशबोर्ड पे पहुँच जाओगे। WordPress को इंस्टॉल करने के टाइम पे जो यूज़र नेम पासवर्ड दिया था वो प्रोवाइड करके आपको लॉगिन करना है। अब आप चाहें तो पिछले इन दोनों टैब्स को आप यहाँ से कट कर सकते हो, इवन आप इस Website को भी यहाँ से कट कर सकते हो। अगर आपको अपनी Website दोबारा चेक करनी है तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा, जो भी लिखा दिखता है उसके ऊपर जाएं और विजिट साइट के ऊपर क्लिक करें, या फिर अपने domain name को टाइप करके आप डायरेक्टली भी उसको ओपन कर सकते हो। सबसे पहले आपको क्या करना है, कुछ प्लगइन्स को इंस्टॉल करना है इस Website को क्रिएट करने के लिए, तो प्लगइन्स के ऊपर क्लिक करें और जो भी आपको दिखता है यहाँ से सेलेक्ट ऑल करके सिंपली आपको उसको डिलीट कर देना है, क्योंकि हमें करंटली इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। डिलीट करने के बाद ऐड न्यू पे क्लिक करें और यहाँ से आपको सर्च करना है एस्ट्रा। हो सकता है आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना पड़ जाए तो स्क्रॉल करके देख लेना। आपको स्टार्टर टेम्पलेट ये जो एक्स्ट्रा दिख रहा है आप ये भी लिख सकते हो यहाँ पे।
इसको आपको सिंपली इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद एस्ट्रा विजिट है, इसको भी आपको इंस्टॉल करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है डब्ल्यू पी फॉर्म्स लाइट। ये इसका लोगो है, आप डायरेक्टली ये भी टाइप कर सकते हो। सिंपली आपको इसको इंस्टॉल करना है। इसके बाद आपको यहाँ से सर्च करना है एलिमेंटर और यहाँ से आपको एलिमेंटर को भी इंस्टॉल कर लेना है। करंटली इसके 5 मिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है माई स्टिकी मेन्यू, बिना किसी स्पेस के आपको ये टाइप करना है। ये एक ऑप्शन मिलेगा आपको फ्लोटिंग नोटिफिकेशन, आप ये भी टाइप कर सकते हो। यहाँ पे करंटली इसके 1 लाख यानी कि हंड्रेड के प्लस डाउनलोड्स है। सिंपली आपको इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद आप क्या करोगे, लेफ्ट हैंड साइड पे प्लगइन्स के अंदर इंस्टॉल्ड प्लगइन्स के अंदर आपको जाना है और ऑल पे क्लिक करके आपको सबको एक बार में यहाँ से एक्टिवेट कर देना है। एक्टिवेट होने के बाद इसको आप इग्नोर करें और दोबारा से जाना है आपको प्लगइन्स में। मेक श्योर ये सारे एक्टिवेटेड हो, अगर नहीं है तो यहाँ से आपको रैंडमली हर एक को कर लेना है। जैसे कि मैं फिर से सेलेक्ट करके इसको एक बार यहाँ से एक्टिवेट कर देता हूँ तो आप चेक कर सकते हैं सारे प्लगइन्स हमारे पास यहाँ पे एक्टिवेट हो चुके हैं। इसके बाद मुझे क्या करना है, ये चेंज करना है WordPress website. तो इसके लिए क्या करेंगे हम, हम आ जाएंगे अपने डैशबोर्ड पे, यहाँ से जाना है आपको सेटिंग्स पे और सेटिंग्स पे यहाँ से मैं इसको चेंज कर रहा हूँ। जो भी आपको रखना हो आप रखें। मैंने यहाँ पे कर दिया साइबर फिटनेस और टैगलाइन जो आपकी कंपनी का है वो प्रोवाइड करें। मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ और यहाँ से मैंने क्लिक किया सेव चेंजेस के ऊपर। यहाँ पे आकर के अगर हम इसको रिफ्रेश करके चेक करें तो आप देख सकते हो वो आपका चेंज हो चुका है। अब इस लुक को हमें सही करना है तो ये कैसे होगा, आप आ जाओ यहाँ अपीयरेंस पे और यहाँ से आपको जाना है थीम्स पे। थीम्स पे जाने के बाद आपको जाना है ऐड न्यू थीम पे और यहाँ से आपको सर्च करना है एस्ट्रा। इस लुक को इग्नोर करें, ये हर साल चेंज होता रहता है। सिंपली आपको क्या करना है, लुक को इग्नोर करते हुए स्पेलिंग पे ध्यान दे करके इसको इंस्टॉल करें। इंस्टॉल होने के बाद एक्टिवेट करें और इसके अलावा जो भी आपको दिखता है उसको आपको डिलीट कर देना है, क्योंकि ये आपके server के ऊपर लोड बढ़ाएंगे और आपकी Website को स्लो करेंगे। तो मेक श्योर जो भी यहाँ पे एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उसको आपको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा स्टार्टर टेम्पलेट और यही ऑप्शन लेफ्ट हैंड साइड पे भी है। दोनों में से किसी एक के ऊपर क्लिक करें। अब आपको एक पेज बिल्डर सेलेक्ट करना है, एलिमेंटर के ऊपर क्लिक करें। बेसिकली एलिमेंटर आपका एक प्लगइन है, टूल है, पेज बिल्डर है, जिसके जरिए आप पेजेस को बिल्ड कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग चेंजेस एंड कस्टमाइज कर सकते हो। और यहाँ से आपको सर्च करना है पर्सनल फिटनेस। जब आप ये सर्च करोगे, ये इसका कंप्लीट नेम है। ये डिज़ाइन हो सकता है फ्यूचर में थोड़ा बहुत चेंज हो जाए। स्पेलिंग आपको एज it is ये वाला टाइप कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ से आपको इंपोर्ट कंप्लीट साइट के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रोवाइड करना है आप WordPress में इंटरमीडिएटर हो, बिगनर हो, किसके लिए बना रहे हो, और इस प्रोसेस के पूरा होने का आपको वेट करना है। तो आप चेक कर सकते हो ये इंपोर्ट हो चुका है। यहाँ से अपनी Website को आप देख सकते हैं, यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, या फिर जो ऑलरेडी ओपन है उसे हम यहाँ पे रिफ्रेश करके चेक कर सकते हैं।
तो ये Website है जो हमने डेमो में चेक किया था, उससे मिलता जुलता यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। ठीक है, बहुत ईजी था इस प्रोसेस को करना और बहुत ही ईजी वे में हमने इसको यहाँ पे कर लिया है। अब आप चाहें तो इसको यहाँ से कट कर सकते हो, बट उससे पहले हम देख लेते हैं कि अगर आपको ये लोगो चेंज करना है तो ये कैसे होगा, और अगर हमें फुटर के अंदर कुछ चेंजेस करने हैं तो वो कैसे होगा। पहले हम इसको समझ लेते हैं। आप आ जाओ अपने डैशबोर्ड में, यहाँ से आपको जाना है अपीयरेंस, अपीयरेंस से आपको जाना है कस्टमाइज। कस्टमाइज पे जाने के बाद आप आ जाओ लोगो के ऊपर। ये पेंसिल का एक एडिट सिंबल आपको मिलेगा, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद ये देख रहे हो लोगो यहाँ पे लिखा हुआ है। आप यहाँ पे चेंज लोगो के ऊपर क्लिक करोगे, मीडिया लाइब्रेरी के अंदर इस थीम से रिलेटेड आपको इमेज मिलेंगी। अगर इसमें से कोई पसंद आता है तो क्लिक करें। अगर खुद का कोई अपलोड करना है तो यहाँ से अपलोड फाइल पे जाके आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने लोगो को चेंज कर सकते हो। मैं देखता हूँ यहाँ पे अगर हमें कोई और अच्छा सा लोगो यहाँ पे देखने को मिल जाए तो। लेट्स टेक एन एग्जांपल कि अगर हमें इसको लगाना है, मैं यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक कर रहा हूँ, स्किप क्रॉपिंग मैंने इसको किया, या फिर इसको हम इतना रख लेते हैं, बाकी पोर्शन किसी काम का नहीं है तो इतना मैंने रख लिया और क्रॉप इमेज पे क्लिक किया। ऑब्वियसली आपका लोगो अच्छा होना चाहिए क्योंकि हमारा बैकग्राउंड जो है वो ब्लैक है, उसके ऊपर ये सूटेबल लगना भी चाहिए। अब इसकी जो विड्थ है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ से आप उसे एडजस्ट कर सकते हो। ठीक है, सारा चेंजेस आपका लगता है कि सही हो चुका है तो आपको सिंपली यहाँ से पब्लिश पे क्लिक करना है। अब बात करते हैं फुटर की, तो आप नीचे आ जाओगे यहाँ पे और फुटर में अगर आपको कोई भी चेंज करना हो, सिंपली जैसे कि ये है तो इसके ऊपर क्लिक करें, आप आ जाओगे अपने लेफ्ट हैंड साइड पे फुटर सेक्शन में। यहाँ पे लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट मी, मैं इसको कर देता हूँ कॉन्टैक्ट अस, तो वो यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा। इस डिटेल को चेंज करना है यहाँ से आप कर सकते हो, वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सिमिलरली आप हर एक डिटेल को यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो। अपडेट पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे आकर के हम इसको पब्लिश करते हैं। पब्लिश होने के बाद आप चेक कर सकते हो लोगो चेंज हो चुका है, और अगर मैं नीचे स्क्रॉल करके दिखाऊं तो कॉन्टैक्ट अस हमारा वो बन चुका है। तो कुछ इस तरीके से आपको बेसिक कस्टमाइजेशन जो है ना वो कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, पिछले दोनों टैब को आप कट कर सकते हो। अब एक चीज़ आप यहाँ पे नोटिस करोगे, ये थीम वाले होते हैं थोड़े से चालाक। ये क्या करते हैं, कुछ चीज़ों को दिखाते ही नहीं हैं और प्रॉपरली विजिबल नहीं रखते, करप्टेड फॉर्म में दिखाते हैं ताकि आप प्रीमियम वर्जन खरीदो और वो आपको सपोर्ट में हेल्प प्रोवाइड करे। हालांकि प्रीमियम वर्जन के अंदर काफ़ी सारे फीचर्स होते हैं, तो अगर आपकी रिक्वायरमेंट हो तो आप किसी भी थीम के प्रो वर्जन की तरफ जा सकते हो। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अवार्ड्स के अंदर ये आइकन्स मिसिंग है, यहाँ पे भी मिसिंग थे बट मैंने उसको खुद लगाया है। अब ये कैसे होगा, आप क्या करोगे, ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा एडिट विद एलिमेंटर, इसको एक टैब के अंदर ओपन करके रख लो। ओपन होने के बाद आप क्या करेंगे, नीचे स्क्रॉल करें, ये जो करप्टेड एरिया है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कंटेंट के अंदर आप यहाँ पे इमेज के सेक्शन में रहोगे, हो सकता है ये मिनिमाइज्ड हो, इसको सही कर लेना।
चूज़ इमेज के ऊपर क्लिक करें, अपनी फ़ोटो लगानी है तो अपलोड करें। हम फिलहाल जा रहे हैं मीडिया लाइब्रेरी पे। कौन सी इमेज है? ये वाली इमेज है, तो इसको हम यहाँ से ढूंढेंगे। नीचे स्क्रॉल करके बाय डिफ़ॉल्ट करप्टेड इमेज इन्होंने लगा दी है। हमें यहाँ पे कौन सा लगाना है? ये वाला इमेज। इंसर्ट पे क्लिक करें, सिमिलरली इसके ऊपर क्लिक करें, चूज़ इमेज पे क्लिक करें और हमें यहाँ पे ये शील्ड का एक आइकन है उसे यहाँ पे प्लेस करना है। तो मैं नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ, इस वाले को भी मैंने यहाँ पे लगा दिया। सिमिलरली हम लोग यहाँ पे थर्ड वाले को भी लगा देंगे। यहाँ स्क्रॉल किया और I guess ये वाला है वो, मैं यहाँ पे इंसर्ट करता हूँ। अपडेट पे क्लिक करें। अपडेट होने के बाद अपनी Website पे आकर के इसको रिफ्रेश करके चेक करें। आप देख सकते हो वो यहाँ पे प्रॉपरली विजिबल है। ये पोर्शन भी कुछ हद तक आपको खाली खाली दिख रहा है, तो इसमें क्या लगेगा, यहाँ पे आपका एक ट्रेनर की फ़ोटोग्राफ है। तो यहीं पे आते हैं हम लोग वापस, और अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो कंटेंट आपका लिखा हुआ है उसके ऊपर फ़ोटो है, तो आप यहाँ पे ऊपर क्लिक करोगे, ठीक है। एलिमेंटर में आकर के इस फोटो से ऊपर यहाँ पे आप देख रहे हो एक सेक्शन ऑलरेडी बना हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ से आपको करना है चूज़ इमेज। चूज़ इमेज करने के बाद नीचे स्क्रॉल करें और जो इमेज आपको सही लगे उसको आप यहाँ से पिक करोगे। मैं यहाँ पे चेक कर पा रहा हूँ, I guess ये वाला प्रॉपरली रहेगा, या फिर हम एक बार इसको चेक कर लेते हैं। अगर हमें सर्कुलर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। देख लेते हैं अगर हमारे पास वो लोड होकर के आया है तो ठीक है, ये रहा। इंसर्ट पे क्लिक करें, वो इमेज आपका यहाँ पे लग चुका है, ठीक है। सिमिलरली मैं इसको एक बार पहले अपडेट कर देता हूँ और यहाँ आकर के रिफ़्रेश करें। अब अगर हम नीचे स्क्रॉल करते हैं तो देखते हैं कहीं पे कोई और चीज़ मिसिंग है क्या। तो यहाँ पे आप देखो ये इसके बाद में आ गया ना, ये एरिया माय क्लाइंट्स का एरिया खाली है। यहाँ पे अगर हम आकर के देखें तो ये एरिया में लोगोज लगे हैं, कुछ लोगों के इमेजेस लगे हैं। यहाँ पे एक पर्सन है, नाम के ऊपर है, तो यहाँ पे आते हैं हम लोग, स्क्रॉल डाउन करते हैं, पर्सन के नेम के ऊपर यहाँ पे आपको क्लिक करना है, चूज़ इमेज पे जाए, नीचे स्क्रॉल करके मैंने क्लिक किया, इंसर्ट के ऊपर क्लिक किया। सिमिलरली मैं चेक कर लेता हूँ, यहाँ पे एक ये वाली फ़ोटो और यहाँ पे ये वाली फ़ोटो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आकर के क्लिक करता हूँ, चूज़ इमेज पे क्लिक करें, स्क्रॉल करें और ये रही वो फ़ोटो, इंसर्ट पे क्लिक करें। सिमिलरली यहाँ पे भी आ जाता हूँ मैं, और इसी तरीके को फॉलो करते हुए आपको बाकी सारी इमेजेस जो आपकी ख़राब है, करप्टेड फॉर्म में है, आपको उसे करेक्ट कर लेना है। इंसर्ट होने के बाद अपडेट करें और Website पे आकर के रिफ़्रेश करें। तो आप चेक कर सकते हो यहाँ पे इमेजेस हमारी यहाँ पे इंसर्ट हो चुकी है। प्रोबेबली अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो ये फॉर्म भी हो सकता है आपका मिसिंग हो। मैं इस केस में आता हूँ जो मैंने आपको डेमो दिखाया, यहाँ कोई फॉर्म नहीं है। तो अगर आपके केस में फॉर्म आपका मिसिंग है तो क्या करोगे, आपको कस्टमाइज़र में जा कर के क्लिक करके फॉर्म को इम्प्लीमेंट कर लेना है, जिस तरीके से मैंने आपको ये चेंज करना बताया था, ठीक है। तो इस तरीके से हमें करप्टेड चीज़ों को करेक्ट कर लेना है। कहीं और आपको ख़राब दिखता है तो ज़रूर करें, जैसे कि ये मैंने देखा स्लाइडर भी यहाँ पे ख़राब है और ये स्लाइडर आपका काम नहीं कर रहा है, ठीक है। ऊपर स्क्रॉल डाउन करते हैं हम लोग, ये हमारा स्लाइडर का पोर्शन है, इसके ऊपर फ़ोटो के करप्टेड पे क्लिक करता हूँ मैं।
यहाँ आकर के एडिट पे क्लिक किया, जो भी फ़ोटोज़ यहाँ पे है उसको डिलीट कर दें। डिलीट करने के बाद आप आ जाओ ऐड टू गैलरी और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है कुछ इमेजेस को। जैसे कि मैं यहाँ पे इसके ऊपर टिक लगा रहा हूँ, इस पे टिक लगाया मैंने, तीन चार इमेजेस को आपको सेलेक्ट कर लेना है। 1600 बाय 900 की फ़ोटोज़ हैं। ऐड टू गैलरी के ऊपर क्लिक करें, इंसर्ट के ऊपर क्लिक करें, तो ये आपका गैलरी जो कि इमेज स्लाइडर है वो भी यहाँ पे सही हो गया। ऑलराइट, अब आकर के यहाँ पे रिफ्रेश करके देखते हैं तो आप देख सकते हो आपकी जो फ़ोटोज़ हैं वो प्रॉपरली यहाँ पे विजिबल है। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आपको करप्टेड डेटा को सही करना है। अब बात करते हैं ये जो पीछे एक इमेज लगी है, अगर आपको इसको सही करना हो तो ये कैसे होगा, इसको चेंज करना हो तो ये कैसे होगा। तो इस बैकग्राउंड की फ़ोटो को चेंज करने के लिए एलिमेंटर पे आ जाएंगे आप और यहाँ पे सिक्स डॉट्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप जाओगे स्टाइल पे और स्टाइल से ये इमेजेस के सेक्शन में आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करें। थीम से पिक करना है तो यहीं से कर लो, बट मैं यहाँ पे कंप्यूटर से अपलोड कर रहा हूँ, सिलेक्ट फाइल करके भी कर सकते हो, ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी आप बहुत ही ईजिली फ़ोटोज़ को चेंज कर सकते हो। प्रीव्यू आने के बाद सिंपली आपको इंसर्ट मीडिया पे क्लिक करना है। अब देख सकते हो वो इमेज जो है मेरा यहाँ पे विजिबल हो गया। अपडेट पे क्लिक करें। अपडेट होने के बाद Website पे आकर के इसको रिफ्रेश करें तो आप देख सकते हो ये प्रॉपरली यहाँ पे लग चुका है और काफ़ी अच्छा लग रहा है ये हमें देखने में। अब यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। अब बात करते हैं कि अगर आपको एनिमेशन परफॉर्म करना हो या कुछ चेंज करना हो तो कैसे होगा। मुझे ये चेंज करना है, क्लिक करें, टाइप करना स्टार्ट करें। काम नहीं करता है तो यहाँ से भी आप कर सकते हो। मैं यहीं पे डायरेक्टली टाइप कर रहा हूँ। मैंने इसको कहा साइबर Fitness. अबाउट मी की जगह पे आप कॉन्टैक्ट अस कर सकते हो, अबाउट अस कर सकते हो। सिंपली आपको क्लिक करना है और यहाँ पे अबाउट मी की जगह पे आप उसे अबाउट अस कर दोगे। ठीक है, वो चेंज हो गया। अपडेट पे क्लिक करें, नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ भी क्लिक करके मैं इसे अबाउट अस कर देता हूँ। कंटेंट में कुछ चेंज करना है तो क्लिक करें और मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया लास्ट में Cyber Warriors. इसी तरीके से आपको हर एक चीज़ को चेंज कर लेना है। इमेजेस वगैरह मैंने आपको ऑलरेडी चेंज करना बता दिया है। एनिमेशन कैसे अप्लाई होगा, आप किसी एक ब्लॉक के ऊपर क्लिक करें या कंटेंट पे क्लिक करें, एडवांस में जाए, मोशन इफेक्ट से एंट्रेंस एनिमेशन के अंदर आपको डिफ़ॉल्ट मिलेगा। ये सारे एनिमेशन का टाइप है, जिस पे क्लिक करना हो करें, ये पोर्शन आपका एनिमेट होकर के आ जाएगा। सिमिलरली मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, advance motion effect entrance animation से जो भी एनिमेशन आपको देना हो वो एनिमेशन आप यहाँ पे प्रोवाइड करें। इस तरीके से आपको अपने Website के हर एक एलिमेंट के ऊपर एनिमेशन जो है वो परफॉर्म कर लेना है। Website पे आकर के एक बार इसको रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा एनिमेट होकर के आ रहा है।
इसी तरीके से आपको अपने Website के हर एक चीज़ को चेंज करना है और एडिटिंग यहाँ पे परफॉर्म करनी है। तो आपने देखा WordPress को यूज़ करके with the help of Elementor एक Website को क्रिएट करना कितना ज़्यादा आसान है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा और आप इस Website को क्रिएट कर लोगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.